City Computer Education के YouTube चैनल के उपर आपका सौगता, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो क्रिप्टाइब कर लीजिए, ताकि आपको टेक्नोलजी से एक लेटेट वीडियो मिलते रहें, देखें ये हमारे YouTube चैनल है, इसके उपर यहां पर सब्सक्राइब क बटन है, इसके उपर क्लिक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं, Computer Awareness, Question Answer Session for Government Job, Bank, PO, Clark, जो सबसे पहला टॉपिक है, वो है binary number के उपर, जो हमारे computer है दोस्तों, वो binary language को ही समझता है, इसमें जो भी टास्क होती है, उसको या तो 0 से denote किया जाता है, या फिर 1 से denote किया जाता है, means हर एक काम को, हर एक input को, जो हमारा computer है, जो हमारा processor है, वो convert कर देता है binary language में, 0 और 1 के बीच, जिस तरह से कि मैंने decimal number मान लिए, कीबोर्ड से अपने, इस list में से मान लेता है कि मैंने 5 को input किया, जैसे ही मैं 5 input करूँगा, तो फिर, जो binary numbers में, उसकी जो conversion है, वो हो जाएग है, वो 2 होता है, और इसको radix भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें सिर्फ 0 होती है, या 1 होता है, इसमें कोई इन दोनों के इलावा कोई और digit नहीं होता है, इसलिए इसका जो base या radix है, इसको 2 बोला जाता है, और इसकी definition भी देख लेते हैं दोस्तों, जल्दी से, in mathematics and digital electronics, a binary number is a number expressed in the binary numerical system or base 2 numerical system which represents numerical value using two different symbols, typically 0 and 1, the base 2 system is a position, notation with a radix of 2, ठीक है दोस्तों, अब बारी आती है, computer memory की, अब computer memory में दिखा जाए तो, यहाँ पर आपके आगी चार्ट बन रखा है, जो 1024, 1024 byte का 1 kilobyte बनता है, और 1024 kilobyte का 1 megabyte बनता है, और 1024 megabyte का 1 GB बनता है, बस दोस्तों आपको यह याद रखना है कि, 1024 means 1024 byte kbmb, और वो अपने से उपर वाली जो level होता है, उसमें convert हो जाएगा, Thank you, दोस्तों, please like and share with your friends as much as you can.